पूरी दुनिया में मश्हूर बोध गया एक बार फिर सैलानियों से गुलजार हो गया है भगवान बुद्ध की ग्यान भूमी बोध गया में विश्व का पहला अंतरास्ट्रिय बौध ट्रैवल मार्ट का आयोजन किया गया जिसमें दुनिया के अलग-अलग देशों के साथ साथ एशिया के नेपाल, कमबोडिया, चीन, जापान, श्रिलंका, थाईलेंड, भुटान, मयनमार के प्रतिनिध्यों का बौध अंतरास्ट्रिय मानक के कारिकरम में भरपूर सहयोग मिला इस कारिकरम का मुख्य मकसद बताया जा रहा है बौध सैलानियों के बोध गया और दूसरे बौध महत्यों के एतिहासिक अस्थलों के यात्रा के दौरान यात्रा प्रभंदन को ले कर क्या-क्या संभावनाएं और चुनोतिया है ये बैठक उसी लिए है जिसमें चिंतन मनन कर आगे की दिशा तै की जा सके इस बीच भारत सरकार भी कोशिश कर रही है कि इन छेत्रों में विकास और प्रचार प्रसार कर ज्यादा से ज्यादा लोगों को यात्रा करने के लिए आकर्शित किया जा सके ऐसे में इस पहले अंतराष्ट्य बौध ट्रेवल मार्ट का कितना फाइदा मिलता है या आने वाले दिनों में पता चल जाएगा बिरो रिपोर्ट बिहार तक